लेकिन अगर मैं कहूं कि सही मानसिकता और प्रेरणा के साथ आप इस तनाव को सफलता में बदल सकते हैं, तो चलिए जानते हैं कि कैसे आप खुद को मोटिवेट करके दसवीं और ग्यारहवीं की बोर्ड परी की बोर्ड परीक्षाओं में शानदार प्रदर्शन कर सकते हैं। परिचय। तो आखिर ये बोर्ड परीक्षाएं इतनी बड़ी बात क्यों हैं? सच कहें तो ये आपका भविष्य बदल सकती हैं। चाहे आप किसी टॉप कॉलेज में प्रवेश लेना चाहते हो या खुद को ये साबित करना चाहते हो कि आप अपने लक्ष्यों को हासिल कर सकते हैं, ये परीक्षाएं आपके लिए महत्वपूर्ण हैं। लेकिन चिंता मत कीजिए, आज हम जानेंगे कि कैसे इस जरूरीपन को प्रेरणा में बदला जा सकता है। समस्या या चुनौती का प्रस्तुतिकरण। अब चलिए असली मुद्दे पर आते हैं। बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी करना आसान नहीं है। कई छात्रों को चिंता, टाल मटोल और प्रेरणा की कमी जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। आप कभी किताबों को घूरते रह जाते हैं, इस सोच में खोए रहते हैं कि इतनी सारी सामग्री कैसे कवर करेंगे, या फिर कभी ऐसा लगता है कि अगर अच्छा न कर पाया तो। ये सब एक बड़े बोझ जैसा महसूस होता है, है ना? और ये बिल्कुल सामान्य है। लेकिन मुख्य बात यह है कि इन चुनौतियों को पहचाना जाए और इन्हें अपनी यात्रा पर हावी न होने दिया जाए। प्रेरणा के उदाहरण। अब चलिए प्रेरणा लेते हैं। मैं आपको कुछ ऐसे छात्रों की प्रेरणादायक कहानियां बताना चाहता हूं जो आपके जैसी स्थिति में थे। जैसे प्रिय, जो परीक्षा की चिंता से घिरी रहती थी और आखिरी मिनट तक सब कुछ टालती रहती थी, लेकिन उसने छोटे-छोटे हासिल करने योग्य लक्ष्य बनाकर इसे पार कर लिया। अपनी पढ़ाई को छोटे हिस्सों में बांटकर उसने अपने ऊपर का बोझ कम किया और नियंत्रण में महसूस किया। फिर है राज, जिसने परीक्षा की तैयारी के दौरान कुछ गंभीर पारिवारिक चुनौतियों का सामना किया, लेकिन उसने इसे अपने लिए प्रेरणा बना लिया। उसने एक ऐसा अध्ययन शेड्यूल बनाया जिसमें खुद का ख्याल रखने और आराम के लिए भी समय शामिल था। और देखिए, उसने टॉप अंक प्राप्त किए। ये कहानियां हमें याद दिलाती हैं कि सही रणनीतियों और सकारात्मक मानसिकता के साथ हम किसी भी चुनौती का सामना कर सकते हैं। उत्कर्ष मुख्य क्षण। अब प्रिय के सफर का मुख्य मोड़ सुनिए। एक शाम उसने किताबों से ब्रेक लिया और एक लंबी सैर पर चली गई। उस सैर के दौरान उसने सोचा कि वो अपने सपनों को पूरा करने के लिए क्यों अच्छा करना चाहती है। उसका सपना डॉक्टर बनना था और दूसरों की मदद करना था। इस स्पष्टता के क्षण ने सब कुछ बदल दिया। वो नए जोश और एक स्पष्ट उद्देश्य के साथ वापस लौटी, जिसने उसकी आत्मविश्वास को बढ़ाया और पढ़ाई के प्रति उसका दृष्टिकोण ही बदल दिया। निष्कर्ष क्लास सारांश।
तो इन प्रेरणादायक कहानियों से हम क्या सीख सकते हैं? सबसे पहले, अपने लक्ष्यों को छोटे छोटे हिस्सों में बांटें और अपने प्रगति का जश्न मनाएं। दूसरे, अपने क्यों से जुड़े रहें, आप क्यों सफल होना चाहते हैं। और अंत में, जब भी जरूरत हो, मदद मांगने में हिचकिचाए नहीं। इन सबक को अपनी परीक्षा की तैयारी में लागू करें और आप सफलता की ओर एक बड़ा कदम बढ़ाएंगे। कॉल टू एक्शन CTA। अब मैं आपसे सुनना चाहता हूं, क्या आपने भी परीक्षा की तैयारी के दौरान किसी चुनौती का सामना किया है? अपनी कहानियां या सवाल नीचे कमेंट्स में इसमें शेयर करें। और अगर आपको ये वीडियो मददगार लगा तो हमारी अगली वीडियो में जरूर देखें, जिसमें हम कुछ खास स्टडी टिप्स और रणनीतियां साझा करेंगे जो आपको इन परीक्षाओं में सफलता दिलाने में मदद करेंगी। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप यह कर सकते हैं।